संडे को स्वाती के पापा भी घर पे ही रहेंगे बोवा फिर वहां से चली जाती है और रात को स्वाती की मा उससे कहती है स्वाती बेटा, आज कमला बोवा ने एक लड़के की फोटो दिखाई है संडे को वो लोग मिलने आ रहे हैं, तयार हो न तुम बेटा संडे की सुबह होती है और कमला बोवा राहूल और उसके ममी पापा को लेकर स्वाती के घर आती है, आरे आईए आईए भावी इसे अपना ही घर समझे, इनसे मिलिए ये मेरे भाईया और ये मेरी भावी है धामस्ते भावी जी, ये है हमारा लड़का राहूल, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा है ये, वैसे आपकी बेटी कहा है अरे स्वाती बेटा, बहार आजाओ वैसे कितनी पढ़ाई की है स्वाती ने? जी, पोस्ट ग्रेजएट है हमारी बेटी साइंस में हम, ये सब तो ठीक है, पर घर संभालना जानती है या नहीं, हम एह कौन सी इससे नौकरी करवानी है, नौकरी तो मेरा बेटा करेगा ही पर मैंने इतनी पढ़ाई की है, और आप चाहती है कि मैं घर पर ही बैठी रहूँ अरे स्वाती बेटा, ये बड़ो की बात में तुम कहां बोल पड़ी, हम सब देख लेंगे क्या करना है, क्या नहीं हम तो इसी बात में विश्वास करते हैं, कि घर के लड़किया घर में ही रहे तो ज्यादा अच्छा रहता है स्वाती बेटा, रसोह का काम तो पूरा जानती हो ना, शादी के बाद तुम्हें ही संभालना है वो सब अरे बहुत अच्छा खाना बनाती है ये, आप सब लोग इसकी तारिफ करते नहीं थकेंगे लो भई, हो गई मिटिंग, अब शादी की तारिफ फाइनल कर लेते हैं, क्यों भईया? भई, हम तो पंडित जिससे चर्चा करने के बाद ही तारिफ फाइनल करेंगे सालों से हम उनकी बाते मानते हुए आ रहा है लड़के वाले और कमला बुआ की बाते सुनकर स्वाती एकदम नाराज हो जाती है और उसे लगने लगता है कि शादी के बाद उसे घर पर ही बैटना पड़ेगा लिकिन घर वालों के आगे उसकी एक नहीं चलती और उसे शादी के लिए हां कहना पड़ता है शादी का दिन आ जाता है और सब मंडप में जमा होती है अप फेरो का समय हो गा है अब गन्या अपने वर से साथ बचन मांगेगी आप किसी धार्मिक आयोजन में जाए तो मुझे भी ले जाएंगे आप मेरे माता पिता का भी बराबरी से सम्मान करेंगे हमेशा मेरा साथ निभाएंगे आपको दोनों परिवार के जिम्मेदारियां बखुभी निभानी होगी हर जरूरी बात में मेरी भी राई लेंगे आप सभी गलत आदतों से दूर रहेंगे आप मेरे अलावा किसी और औरत से कोई गलत संबन नहीं बान देंगे ये साथ वचन पूरे हुए वर क्या तुम्हें ये सारे वचन मन्जूर है जी हाँ पंडिजी मैं सारे वचन अच्छे तरीके से निभाऊंगा आरे वावा बढ़िया तरीके से सब काम संपन्न हो गया तो इसे के साथ अब विवा संपन्न हुआ और आज से ये दोनों पती पत्नी हुए एक मिर्ट पंडिजी अभी एक वचन लेना बाकी है अब कौन सा वचन है बेटा मैं अब हमेशा के लिए किसी दूसरे घर में जाने वाली हूँ तो पती के अलावा मैं अपने साथ ससूर से भी एक वचन लेना चाहूँगी अब कहो बेटी मैं ये चाहती हूँ कि मुझे पर किसी बात की कोई पाबंदी नहीं लगाई जाएगी मुझे सब कुछ करने की आजादी होगी और मैं भी विश्वास दिलाती हूँ कि मैं एक अच्छी बहू बनके दिखाऊंगी स्वाती की बात सुनकर उसकी साथ ससूर एकदम चौंक जाते हैं और कुछ बोलने ही पाते कि उतने में कमला बुआ बोल पड़ती है अर बेटा ये भी कोई कहने की बात है रानी बनके रहोगी तुम तो वचन देने से पहले सोच लीजिए क्योंकि शास्त्रों में वचन ना निभाने वालों के लिए नर्क से भी बत्तर सजा लिखिये स्वाती की चालाकी से वहां मौजूद सब लोग प्रभावित हो जाते हैं और लोगों में बदनामी ना हो जाए इस कारण स्वाती की सास ससुर को उसे वचन देना पड़ता है और कैसी आप शकुन वाली बाते कर रहे हैं पंडित जी हमने मन्जूर है बेटा तुम्हारी शर्ट स्वाती अपनी समझदारी से अपनी बात अपने ससुराल वालों से मनवा लेती है और खुशी-खुशी राहुल से शादी कर लेती है अब से हर शादी में मैं खुद आठ वचन दिलवाऊंगा ओम मंगलम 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 पड़ती है अर बेटा ये भी कोई कहनी की बात है रानी बन के रहोगी तुम तो वचन देने से पहले सोच लीजिए क्योंकि शास्त्रों में वचन ना निभाने वालों के लिए नर्क से भी बत्तर सजा लिकिये स्वाती की चालाकी से वहां मौजूद सब लोग प्रभावित हो जाते हैं और लोगों में बदनामी ना हो जाए इस कारण स्वाती की सास ससुर को उसे वचन देना पड़ता है और कैसी आप शकुन वाली बाते कर रहे हैं आप पंडित जी स्वाती अपनी समझदारी से अपनी बात अपने ससुराल वालों से मनवा लेती है और खुशी खुशी राहुल से शादी कर लेती है अब से हर शादी में मैं खुद आठ वचन दिलवाऊंगा ओम मंगलम मंगलम मंगलम